नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नए एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज की ये वीडियो उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के छात्र हैं और जो बीए के हैं और जिनका सब्जेक्ट समाजशास्त्र यानी कि सोशोलॉजी है। मैक्सिमम छात्रों का जो सब्जेक्ट है बीए में वो समाजशास्त्र यानी सोशोलॉजी होता ही है, आप सभी को मालूम है। तो उसी से संबंधित टॉप लेवल के क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे जो कि आपके आने वाले 2022 के एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो आप बिना देरी किए और बिना देरी किए वीडियो को पूरा देखेंगे, विदाउट स्किप किए हुए। अगर आप जरा सा भी मिस करेंगे तो आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है, क्योंकि हम वही सारे क्वेश्चन प्रोवाइड करने वाले हैं जो कई बार रिपीटेड हैं और आप सभी के एग्जाम के लिए हेल्पफुल हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए समाजशास्त्र मॉडल क्वेश्चन के बारे में। तो पहला क्वेश्चन हम रखे हैं इस वीडियो में, साथ साथ में क्वेश्चन बताएंगे और आंसर बताएंगे। आप सभी को मालूम है कि पिछले कई सालों से जो रूल्स आ गया है, हालांकि नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग भी ये भी उसमें नई शिक्षा नीति अगर आप पढ़ेंगे डिटेल में किसी भी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा कि कुछ कुछ क्वेश्चन हैं, ठीक है, वो ऑब्जेक्टिव आएंगे और कुछ जो क्वेश्चन है वो सब्जेक्टिव आएंगे। तो जिन भी यूनिवर्सिटी में जहाँ पर भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। दोनों प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस बार, ये ध्यान में रखिएगा। खासकर फर्स्ट ईयर में तो ऑब्जेक्टिव ही आएंगे जहाँ तक मुझे जानकारी है, क्योंकि साफ-साफ कहा गया था नई शिक्षा नीति में। एक नंबर क्वेश्चन है कि फैमिली शब्द का उद्गमन, ठीक है, उद्गम या फिर उद्गमन आप कह सकते हैं, फैमुलस शब्द से हुआ है। फैमुलस शब्द किस भाषा का है? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फैमिली एक शब्द है, आप सभी को मालूम है कि फैमिली, ठीक है, परिवार, ठीक है। तो जो फैमिली शब्द है उसका जो उद्गमन है यानी कि, ठीक है, उद्गम हुआ है वो हुआ है फैमुलस शब्द से या फैमुलस वर्ड, फैमुलस वर्ड से। तो जो फैमुलस शब्द है या फिर वर्ड है वो किस भाषा का है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे अमेरिकन, लैटिन, हिंदी, इंग्लिश, ठीक है। तो जो फैमिली शब्द का उद्गमन हुआ है फैमिली शब्द से, उसका वो जो शब्द है वो भाषा का उसका नाम है लैटिन, यानी कि लैटिन भाषा का शब्द है फैमुलस, ठीक है। फैमुलस से बना है फैमिली। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा, कई बार रिपीट भी हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से परिवार की उत्पत्ति के शास्त्रीय सिद्धांतों, ठीक, या फिर सिद्धांत के समर्थक कौन है? Tylor, Westermarck, Jain, sir Henry Maine. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सर हेनरी मैन, यानी कि परिवार की उत्पत्ति के जो शास्त्रीय सिद्धांत के समर्थक हैं, ठीक है, उनको सर हेनरी मान, सर हेनरी मेन को माना जाता है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम डी सेलेक्ट करेंगे। ध्यान में रखिएगा, परिवार के उत्पत्ति के शास्त्रीय सिद्धांत के समर्थक हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टाइलर के अनुसार परिवार का आदिम स्वरूप क्या था?
टायलर के अनुसार, जो कि एक समाजशास्त्री हैं या फिर आप कह सकते हैं दार्शनिक हैं, तो इनके अनुसार जो परिवार है, ठीक है, परिवार का आदिम आदिम स्वरूप क्या था? समूह विवाही परिवार, एक विवाही परिवार, ठीक है, मातृसत्तात्मक परिवार, इनमें से कोई नहीं। तो इन ऑप्शनों में से जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएं अगर आप सभी को मालूम है, ठीक है, एक ब्याही परिवार, ठीक है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे ए, टायलर के अनुसार परिवार का आदिम स्वरूप है एक ब्याही परिवार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मर्डाक, ठीक है, मर्डाक ने कितने प्रकार के परिवारों का अध्ययन किया था? 205, 200, सॉरी, 350, 280, 260। तो मर्डाक ने जो परिवार का अध्ययन किया था उनकी जो संख्या है वो है 280, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे सी नंबर, ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा गया किसने कहा कि परिहार का व्यवहार परिवार के लिए किया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कथन है कि किसने कहा कि परिवार का व्यवहार परिवार के लिए किया जाता है। फ्रेजर ने, फ्रायड ने, टायलर ने, मार्गन ने। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी पाँच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टायलर, सी नंबर। ओके, ध्यान में रखिएगा, सी नंबर है राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि परिवार की उत्पत्ति के, ठीक है, मातृसत्तात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं मैकलेलिन, ठीक है, मैकलेनिन, मार्गन, ब्रीफहार्ट, मैकाइवर एवं पेज, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी छः नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ब्रीफहार्ट, ध्यान में रखिएगा। परिवार की उत्पत्ति के मातृसत्तात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं ब्रीफहार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ऑप्शन मिल ही गए हैं आपको लोगों को, ब्रीफहार्ट, मार्गन, टायलर, वेस्टरमार्क। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, सेवन नंबर क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा वेस्टरमार्क। डी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ध्यान में रखिएगा। हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज नामक पुस्तक के रचनाकार या लेखक, ठीक है, श्री वेस्टरमार्क जी हैं। बढ़ेंगे, इसमें और भी क्वेश्चन हो सकते हैं। इसमें आप ऐसा क्वेश्चन हो सकता है कि वेस्टरमार्क जी जो हैं उनकी निम्न में से कौन सी पुस्तक है, तो पुस्तक के नाम हो सकते हैं, जिसमें से एक पुस्तक हो सकती है हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज, तो वो सिलेक्ट करिएगा, ध्यान में रखिएगा कि वेस्टरमार्क संबंध है, जो संबंध है वो हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज से है, यानी कि इनकी जो पुस्तक है वो यही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदू लॉ एंड कस्टम नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Doctor Dubey, F A Mulla, Henry Maine, J K Main. तो हिंदू लॉ एंड कस्टम नामक पुस्तक के जो रचयिता हैं, ठीक है, पुस्तक से संबंधित यानी कि कौन सी किसकी पुस्तक है या किसके रचनाकार हैं, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बहुत सारे पूछे जाते हैं, ध्यान में रखिएगा।
आठ नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जेकी मेन, यानी कि D number. Hindu law and custom नामक पुस्तक के जो लेखक हैं या रचनाकार वो जेकी मेन जी हैं। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रथम संबंधी नहीं है। ध्यान में देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन प्रथम संबंधी नहीं है? चाचा, भाई, माता, पिता। तो सिंपल सा क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चाचा, क्योंकि चाचा हो गए पिता के भाई और माता आपका, माता जी और पिताजी भाई, ये आपके सगे एकदम संबंधी हो गए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नहीं है, इसलिए ए चाचा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नायरों में संयुक्त परिवार को क्या कहते हैं? नायरों में संयुक्त परिवार को क्या कहते हैं? गोतुल, इलाम, थारवाड़, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, टेन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा थारवाड। ध्यान में रखिएगा, नायरों में संयुक्त परिवारों को कहते हैं tharwad. Okay, select number C. अगला क्वेश्चन है कि दी मदर्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? हेनरी मेन, वेस्टरमार्क, ब्रिफाल्ट, वैकोफन। तो जो दी मदर्स नामक पुस्तक के जो रचनाकार हैं, लेखक हैं, ठीक है, वो जो है उनका जो नाम है वो है ब्रीफाल्ट, यानी कि ब्री फाल्ट। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मार्गन के अनुसार परिवार की प्रथम अवस्था थी, ठीक है, पुनालुवन परिवार, समरक्त परिवार, एक ब्याही परिवार, विवाही परिवार, इनमें से कोई नहीं। तो मार्गन के अनुसार परिवार की प्रथम अवस्था जो थी वो क्या होगी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम होना चाहिए और मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा समरक्त परिवार, यानी कि बी नंबर। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि विवाह एवं परिवार की उत्पत्ति के एक विवाही सिद्धांत के सिद्धांत के समर्थक हैं। एक सॉरी फिर से क्वेश्चन पढ़ेंगे, विवाह एवं परिवार, ठीक है, विवाह एवं परिवार की उत्पत्ति के एक विवाही सिद्धांत के समर्थक हैं। फ्रेजर, फ्लेटो, बैका, ठीक है, बैको, फेन, वेस्टरमार्क। तो तेरह नंबर जो क्वेश्चन है उसका आंसर हो जाएगा वेस्टरमार्क जी हैं जो इसके समर्थक हैं, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि मनु, ठीक है, अस्मति, मनु अस्मति के लेखक कौन है? बोधायन, पाराशर, मनु, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मनु अस्मत के जो लेखक हैं, ठीक है, जो मनु अस्मत के लेखक हैं वो हैं मनु, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे सी नंबर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त परिवार के कार्य निम्न में से क्या है? एक रसोई एक रसोई मुखिया का महत्व, संयुक्त संपत्ति, इनमें से सभी। तो एक संयुक्त परिवार का जो कार्य होता है, ये जो सर, एक संयुक्त परिवार का उद्देश्य होता है, वो होता है कि आप एक ही रसोई हो, उसमें मुखिया का महत्व हो, संयुक्त संयुक्त संपत्ति हो, यानी कि सब एक ही में हो। तो इसमें तीन जो ऑप्शन दिए गए हैं, ये जो इंडिकेट कर रहे हैं वो एक संयुक्त परिवार को इंडिकेट कर रहे हैं, ठीक है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, इनमें से सभी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिवार के उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत के प्रमुख विचारक कौन है? ठीक है, ऑप्शन मिल जाएंगे काम्ट, लिंटन, मार्गन, ब्रिफाल्ट। परिवार के उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत के जो प्रमुख विचारक हैं उनका नाम है मार्गन, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे सी नंबर। ओके, याद रखिएगा बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि नायरों में संयुक्त परिवार धड़वार कहलाते हैं, तो एकल परिवार को क्या कहा जाता है? यहाँ पर टो हो गया है, टाइप करने में कुछ वर्ड मिस हो जाते हैं तो ध्यान रखिएगा आप लोग, तो ठीक है, टो की जगह यहाँ पर। नायरों में संयुक्त परिवार धरवाड़ कहलाते हैं, तो एक एकल परिवार को क्या कहा जाता है? परिवार, थाउची, थार, थराल, तावाडी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि सत्रह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा एकल, ठीक है, दो एकल परिवार को जो कहा जाता है वो कहा जाता है थाउची, ठीक है, थाउची, याद रखिएगा थाउची कहा जाता है, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि द डेथ ऑफ फैमिली नामक पुस्तक किसकी है, या द डेथ ऑफ फैमिली नामक पुस्तक के रचनाकार कौन है या लेखक कौन है, ऐसे भी तमाम तरीके के क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। द डेथ, ठीक है, D A T H of family नामक पुस्तक के जो रचनाकार आपको ऑप्शन मिल ही जा रहे हैं, इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा या याद रखिएगा डेविड कपूर, सी नंबर, ध्यान रखिएगा डेविड कपूर, ठीक है, डेविड कपूर जी हैं। ओके, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि वर्तमान में हिंदुओं में वैधानिक रूप से वर एवं वधू के लिए विवाह की आयु है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जर्नली और टॉप लेवल का क्वेश्चन है। अक्सर एग्जाम में आपको ये देखा, जहाँ तक मुझे मुझे जानकारी है, मैंने कई सारे जो एग्जाम पीछे मॉडल क्वेश्चन पेपर मैंने देखे हैं उनमें ये क्वेश्चन पूछा ही गया था, और जनरली क्वेश्चन भी आपको ऐसे भी जानना चाहिए। तो वर्तमान में हिंदुओं में वैधा वैधानिक रूप में वर और वर एवं वधू के लिए जो विवाह की आयु होनी चाहिए, यानी लड़की और लड़का की जो आयु होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए? होनी चाहिए लड़का, यहाँ पर जो फर्स्ट रो है यानी कि इक्कीस अट्ठारह ये वाली रो ये लड़कों के लिए है, ठीक है, लड़कों के लिए। और जो ये सेकेंड वाली रो है सोलह इक्कीस अट्ठारह ये वाली रो वो है लड़कियों के लिए, ठीक है।
सॉरी, ये जो रो है ये हो जाएगी लड़कियों के लिए, तो ये ध्यान में रखिएगा, ये लड़कियों के लिए है और जो ये इक्कीस वाली रो है ये लड़कों के लिए है, ठीक है। तो ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं इसमें इक्कीस एवं सोलह वर्ष, यानी कि इक्कीस साल का लड़का होना चाहिए और सोलह साल की वर्ष, सोलह वर्ष की लड़की होनी चाहिए, अट्ठारह वर्ष का लड़का और इक्कीस वर्ष की लड़की, या फिर इक्कीस वर्ष का लड़का अट्ठारह वर्ष की लड़की, अट्ठारह एवं पंद्रह। तो इनमें से जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि जो हिंदुओं में वैधानिक रूप जो है वर वधु का ब्याह शादी की वो क्या है आयु उम्र, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, इक्कीस एवं अट्ठारह, यानी कि जो वर है उसका जो आयु है उम्र है वो इक्कीस होनी चाहिए और जो लड़की है यानी कि वधु उसकी जो उम्र है वो होनी चाहिए अट्ठारह वर्ष। ये ध्यान में रखिएगा, लड़कों के लड़कों के लिए इक्कीस और लड़कियों के लिए अट्ठारह, ये है वैधानिक रूप, ठीक है, भारत में हिंदुओं में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि marriage and family in India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? डॉक्टर दुबे, मजूमदार, के एम कपाडिया, ठीक है, कपाडिया, और इनमें से कोई नहीं। तो marriage and family in India नामक पुस्तक के जो रचनाकार हैं या रचयिता हैं या फिर पुस्तक किसकी है वो मैं आपको बता दूं कि ये पुस्तक जो है उसके रचनाकार हैं के एम कपा कपाडिया जी, इसलिए राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा, जो भी मैंने क्वेश्चन बताया टॉप लेवल के हैं, आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। कुछ ना कुछ क्वेश्चन इनमें से पूछे ही जाएंगे आपके एग्जाम में, ये मैं कह सकता हूँ, ओके। तो आज के इस वीडियो में मैंने पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि टॉप लेवल के सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है, आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल भी हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और किस सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और कोई भी क्वेश्चन है तो बेशक पूछे, उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, उससे ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।